प्रिकॉशन्स कैसे बचना चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे और स्पेशली के हमें कैसे हेंड वॉशिंग करनी चाहिए और कौन से स्टेप्स होने चाहिए क्या टाइम होता है वो सारी चीज़े आज हम डिसकस करेंगे चाहिए तो सक्के पहले यू नीड तो ओपन दर टैप एंड जस रिस यूरेंड विद दर वाटर ओके देंगे तो थोड़ा सा सोब हाथ में लो टेके जिट सा ओके देंग रब लाइक दिस रब दा पाल्म दिस इस अफर्स स्टेप ओके आपको अपने पीजे ऐसे बिट्वी सब्सक्रीज र्म पाल्म केज सेंगे रब खर्णा के तो फिर दा थिस रूपर में अपने दिस एरिया आज दिस रिए अट नहीं धीड शिक्षट यू नेगे देन थाम, लाइक देस रिशा, ओके देन आपको अपने आर्म से ये खोलना है और इस तरीके से गॉस्ट करना है जो भी नियरबाय आपके क्लीनिंग के लिए जो भी है मॉब करने के लिए उससे आप अपने हैंड्स ड्राइ कर लें क्लीनिटी सेकंड्स के लिए आपको वाश करना होता है एंड्स यूर के जब आप वाश करने उसके बाद आपको टैप को टच नहीं करना है जी बिलकुल तो गर बहर जूते निकाल देती हूं और मेक शूर करती हूं कि घर के अंदर जो स्प्रेय है उससे क्लीन करके फिर जूते घर के अंदर लाया जाए फिर होता है यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म के अंदर भी जो है वो जैसे ही हम घर में आते तो फॉरन डायरेक्ली अगर आप वाश कर सकते हैं तो बैस्ट ही है कि आप वाश कर ले अपना उनिफॉर्म और अगर वाश नहीं कर सकते हैं तो इसको डिटॉल में फोप कर के रख दें और फिर आप गोड़ा यह रहा है एक टाइम लिमिट डिया जिया और आपको रोज वार्निंग आती है आपको नीचे नहीं उतरना है अपने घरों में रहना है इस ताइम से ताइम तक नहीं उतरना है यह चीजों का बहुत यहां पर यह इग्जाटवी और सेकेंडली यह भी का गया है कि जो भी इस चीजों में तो अब जितनी भी है हमारी सूपर स्टोर्स है यहां पर लूलू हाइपर मार्केट है कैर फॉर है तो वहां पर ओनलाइन सर्विस भी अवेलेबल हैं सूपर मार्केट में जब आप एंटर होते हैं तो आपको पहले अपने हैं को प्यूर जे सेंसिटाइज करना है दैन आप अंदर जाएंगे तो आपका फीवर चैक होगा यह हर एक बंडे का फीवर चैक होगा और फिर इसके बाद आपको जो भी आप ट्रॉली वगएरा कुछ भी आप यूस करनी है तो आपको ग्लव्स दिये जा रहे हैं आपको मेक्शूर करना है कि आप मास्क पहने बगए ना उत्रे नहीं